नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूं स्वस्थ होंगे, व्यस्त होंगे और मस्त होंगे हर बार की तरह। दोस्तों आज इस वीडियो के थ्रू मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन देने वाला हूं और शायद वो आपको यूट्यूब पे नहीं मिलेगी। बहुत सारे क्वेश्चंस आए, उसका कंक्लूजन मैं आपको इस वीडियो के थ्रू दे रहा हूँ। दोस्तों जिस जो एनजीओ सोशल स्टॉक एक्सचेंज में रजिस्टर्ड कराना चाहती है, मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया था कि अब जो एनजीओ के लिए नई जो गवर्नमेंट ने एक प्रोसेस लाई है सोशल स्टॉक एक्सचेंज पे लिस्टिंग करना, उसके क्या फ़ायदे होते हैं, क्यों लिस्टिंग करनी होती है, funding में कहाँ कहाँ हेल्प हो सकती है, कितनी अनलिमिटेड funding मिल सकती है, सीएसआर भी धीरे धीरे सोशल स्टॉक एक्सचेंज के थ्रू ही वर्किंग होगी। तो दोस्तों सोशल स्टॉक एक्सचेंज का मैं पहले दो तीन वीडियो में बता चुका हूँ, इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आप पूछ सकते हैं। लेकिन इस वीडियो के थ्रू मैं आपको क्या बताने वाला हूँ, काफ़ी सारे लोगों को कंफ्यूजन है, सर क्या एक बात बताइए, सोशल स्टॉक एक्सचेंज पे हमने रजिस्टर्ड करा लिया, चाहे एनएससी में बीएससी में, आप सोशल स्टॉक एक्सचेंज को दो तरह से रजिस्टर करा सकते हैं अपनी एनजीओ को, एक बीएससी में और एक एनएससी में। तो अगर आप ये रजिस्टर्ड कराते हैं वहां पे, तो क्या रजिस्ट्रेशन करना सोशल स्टॉक एक्सचेंज पे और उसका पब्लिक इशू लाना या शेयर को लिस्टिंग करना, वो दोनों अलग-अलग बातें हैं या एक ही बातें हैं कि हमने रजिस्टर्ड करा लिया और फिर हमने लिस्टिंग की भी वही बात है। तो ऐसे करके कुछ जो लोग हैं जो सोशल स्टॉक एक्सचेंज में इंटरेस्ट रखते हैं अपनी एनजीओ को रजिस्टर कराने में, वो थोड़े यहाँ पे लिटिल बिट कंफ्यूजन है। तो दोस्तों मैं आपको ये क्लियर कर दूं, यहाँ पे दो प्रोसेस हैं। एक तो आपकी एनजीओ सोशल स्टॉक एक्सचेंज पे रजिस्टर्ड होने के लिए एलिजिबल है या नहीं है और आपको रजिस्टर्ड कराना है, और जब वो रजिस्टर्ड हो जाएगी उसके बाद आप अपनी लिस्टिंग करेंगे। पब्लिक से फंड कलेक्ट करने के लिए लिस्टिंग करनी होती है, जैसे कंपनी का आईपीओ आता है और लिस्टिंग होती है, ऐसे ही वो आप लिस्टिंग करेंगे। तो रजिस्ट्रेशन SSE के साथ रजिस्ट्रेशन होना और SSE के साथ फिर उस रजिस्ट्रेशन के बाद लिस्टिंग का होना फंड कलेक्ट करने के लिए, are two poles apart thing, दोनों अलग-अलग हैं, एक नहीं है। यहाँ पे आप इस कंफ्यूजन में बिल्कुल मत रहना कि किसी कंसल्टेंट ने, किसी ने आपको बताया कि रजिस्ट्रेशन करा दिया और आपके फंड क्रिएट हो गए। रजिस्ट्रेशन नहीं, रजिस्ट्रेशन तो एनएससी बीएससी में होता है, लिस्टिंग आप फंड कलेक्ट करते हैं फंडिंग एजेंसी से या जो फंड देने के लिए तैयार है, चाहे वो कोई भी मेथड हो सकता है। तो दोस्तों ये थी इन्फॉर्मेशन, मुझे उम्मीद है कि आपको ये इन्फॉर्मेशन यूजफुल रही होगी, इंपॉर्टेंट होगी आपके लिए। हाँ, साथ में मैं एक चीज़ और आपको बताऊंगा कि जब आप एनएससी में लिस्टिंग करते हैं या एनएससी बीएससी में सोशल स्टॉक एक्सचेंज पे आप रजिस्ट्रेशन कराते हैं, तो क्या आपको रजिस्ट्रेशन के बाद कोई लीगल फॉर्मेलिटी पूरी करनी होती है? आपने लिस्टिंग नहीं कराई, केवल रजिस्ट्रेशन कराया है, तो क्या आपको सेबी की जो गाइडलाइंस हैं वो, अ, कंप्लाइंस करनी पड़ेंगी? क्या रजिस्ट्रेशन के बाद आपको कोई लीगल फॉर्मेलिटी प्रोवाइड, अ, पूरी करनी होती है? हाँ दोस्तों, बिल्कुल करनी होती है आपको। रजिस्ट्रेशन के बाद जो फॉर्मेलिटी पूरी करनी होती है और लिस्टिंग के बाद ज़्यादा फॉर्मेलिटी पूरी करनी होती है। तो खाली रजिस्ट्रेशन करना इंपॉर्टेंट नहीं है, रजिस्ट्रेशन करा के आपको लीगल फॉर्मेलिटी भी जो उनकी कंप्लायंसेज है वो जरूर करना है सेबी के आपको, अदरवाइज आप पे पेनल्टी भी लग सकती है। ये थी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन SSE के थ्रू, जहां पे लोगों को बहुत कंफ्यूजन हो रहा है कि सर लिस्टिंग करना और रजिस्ट्रेशन करना सेम है, क्या लिस्टिंग के लिए लीगल फॉर्मेलिटी अलग है और रजिस्ट्रेशन के लिए अलग लीगल फॉर्मेलिटी है। तो दोस्तों ये थी इन्फॉर्मेशन, मुझे पूरी उम्मीद है आपके लिए काफ़ी यूजफुल इन्फॉर्मेशन है। फिर मिलते हैं नई वीडियो के साथ, नई टॉपिक के साथ। Thank you so much.